वेल्कम तो किंग एश दोस्तों आज मैं आपके लेके आये हूँ बहुत ही मज़िदार और बहुत ही यूनिक रेसिपी उमीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आएगी अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें तो चलिए शुर 10 रेसिपी लेके आया हूँ आपके लिए इसके लिए हमें चाहिए होगा कोईला एक चोटा पीस कीमा आधा किलो बीफ बीफ ही लिजिएगा क्योंकि इसका मज़ा बीफ में ही आता है गरब मसाला पॉडर आधा टेबल स्पून रैड चिली पॉडर टू टेबल स्पून धन केमाटर एक मीडियम चौप हुआ हुआ प्यास तीन से चार मीडियम लेके उसे चौप कर लें और उसको फ्राइ कर लिएगा और इसके इलावा हमें चाहिए है आधा पाव तेल या एक कप तेल कीमे में फ्राइ कीवी प्यास, टिमाटर और तमाम मसाले डाल कर मरिनेट करने के लिए आधे गंटे के लिए फ्रिज में रख दें ओईल को हलका गरम कर लें फिर कीमा डाल कर पांच मिनट तक फ्राइ करें फिर दस से पंदर मिनट तक उसे ढख कर पकाएं फिर कोले से दम लगा कर इसे डिश आउट कर लें दम लगाने का सही तरीका हमने अपनी धुआ कड़ाई की रेसेपी में बताया है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है आप वहाँ से देख सकते हैं मसेदार दम कीमान तयार है गरम गरम नान ये चपाती के साथ खाएं नेक्स वीडियो में एक बहुत जबर्दस रेसेपी के साथ दोबारा हज़र रहता हूँ जब तक अपना बहुत ख्याल लखें बाबाई